Hello friends, good morning, Radhe Radhe. तो अभी हो रहा है सुबह सुबह का टाइम और बेल बज चुकी है। ये देखिए मित्तल आ चुकी हैं। बहुत ही बहुत ज़्यादा जो है खुश हो गई हूँ मैं आज तो। मतलब ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स कि मैं आपको क्या बताऊँ, इतने दिनों से जो उसकी कमी जो है बहुत ही मुझे महसूस हो रही थी। और देखिए आते ही देखिए उसकी मस्ती जो है चालू हो गई है। और वहाँ पर गई थी तो थोड़ी सी उसको लग गई थी यहाँ पर, तो बता रही है वो सबसे पहले। और देखिए वो भी ज़्यादा जो है बहुत ही ज़्यादा खुश हो गई थी। और देखिए आते ही सबसे पहले वो क्या क्या लेकर आई हैं जो बता रही हैं। सबसे पहले उसने अपनी मासी को, मासी ने जो ड्रेस दिलाई थी वो, वो बता रही हैं। और जो मिठाई वगैरह वो लेके आई थी वो सब उसने निकाल दिए हैं। चॉकलेट वगैरह जो लेकर आई थी वो भी उसने सब निकाल दिए हैं, एक एक करके, एक आपके लिए एक पापा के लिए, सबको देखिए बारी बारी से बांट रही हैं। मतलब फ्रेंड्स बहुत ही मज़ा आ गया था आज तो। मतलब मित्तू को देखकर मुझे, मैं आपको क्या बताऊं, बहुत ही खुशी हो रही थी। और जितने भी उसके सारे खिलौने थे वो भी वो लेकर आ गई हैं। और सबसे पहले देखिए मिठाई लाने के बाद जो है कान्हा जी को सामने जो वो रख के आई है वहाँ पर। और देखिए ढेर सारी जो उसने बातें की है, देखिए ये देखिए उसकी इस तरह से देखिए मस्ती <laughs> स्टार्ट हो चुकी है। मतलब बच्चों के बिना फ्रेंड्स कुछ भी नहीं होता है, घर जो है बिल्कुल भी घर नहीं लगता है। और देखिए कितनी उसकी बातें देखिए। अभी वो मुझे जो है मेहंदी बता रही है जो मेरी बहन की लड़की ने उसको लगाई थी, वो बहुत ही अच्छी मेहंदी लगाती है। ये देखिए कितनी मस्ती चल रही है। अभी वो मुझे पूछ रहे हैं कि आपने जो मेरे लिए खिलौने लाए थे वो मुझे दे दो जल्दी से। बस वो फ़ोन पर भी यही बोल रही थी कि खिलौने जब भी आओ सबसे पहले मुझे दे देना। तो अभी देखिए खा रहे हैं हम लोग मिठाई जो लेके आई थी मेरी बहन ने, बेसन की चक्की भेजी है, मेरी मम्मी ने बनाकर भेजी थी। मेरी मम्मी के हाथ की बेसन की चक्की फ्रेंड्स मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त वाला टेस्ट आता है, खाने में बहुत ही अच्छी और टेस्ट लगती हैं। तो अभी देखिए मम्मी का आ गया है फ़ोन पूछने के लिए कि मित्तल पहुँची या नहीं। तो देखिए अभी वो गई है सामने उसकी फ्रेंड के वहाँ पर दिखाने के लिए कि मैं आ गई हूँ, क्या क्या लेकर आई है वो सब उसने उसको भी बताया है और बहुत ही खुश हो रही थी। देखिए वापस भी आ चुकी है। तो अभी हम खा रहे हैं चक्की, और चक्की फ्रेंड्स सच में बहुत ज़्यादा टेस्ट बनी, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बनी थी। दो टिफिन भर के वो जो है वहाँ से चक्की लेकर आई थी और मित्तल को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी।
अभी जो मैंने उसके लिए खिलौने लाए थे वो मैंने उसको दे दिया और देखिए कितनी खुश हो गई थी और उसने दो तीन चार बार जो है मुझे thank you thank you बोला है। और अभी जो है वो खेलने के लिए बैठ गई हैं। खिलौने भी उसको बहुत ही ज़्यादा पसंद आए हैं। और ये देखिए मित्तल की मासी ने जो ड्रेस भेजी है वो देख रहे हैं मित्तल के पापा। और ड्रेस वाकई में फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी थी, बहुत ही पसंद आई। मित्तल को सबसे ज़्यादा पसंद आई है। भाई उसको पहनी है तो उसको ही पसंद आनी चाहिए। और अभी देखिए वो खिलौना लेकर बैठ चुकी हैं और राजस्थान से भी जो है बहुत सारे खिलौने लेकर आई हैं। जब मैंने उसको पूछा कि भाई ये सब क्यों लेकर आई यहाँ से, तो वो बोलने लगी भाई का और मेरा झगड़ा हो गया था तो उसके मैं सारे खिलौने यहाँ पर लेकर आ गई हूँ। तो अभी वो आते ही जो है खेलने लग चुके हैं अपने खिलौने से। और मैं बना रही हूँ चाय दूध। अभी तक मैंने जो है घर का काम किया है, झाड़ू पोछा जो है मेरे हो चुके हैं, नहा कर जो है तैयार हो चुके हैं। और अभी मैं करूँगी पूजा। और सबसे पहले जो है चाय अभी तक हमने नहीं पी थी, हमने सोचा था कि मित्तल आएगी तभी साथ में पियेंगे। तो अभी बन रही है उस तरफ चाय और दूध गर्म करने के लिए मैं यहाँ पर रख दूँगी। देखिए दूध मैंने लिया है आज पाँच किलो, क्योंकि आज मुझे जो है बहुत सारा खाना बनाना है। और मित्तल ने जो आते ही आज फरमाइश कर दी थी कि मम्मी मेरे लिए आज mathri बनाओ, तो आज उसके लिए बनेगी mathri. और सबसे पहले मैंने पूजा नहीं की है तो दूध गर्म करने के लिए रख दिया है और दूसरी तरफ मैंने चाय भी रख दूँगी और फिर जो है मैं पूजा कर दूँगी। तो यहाँ पर देखिए मित्तल की और मेरी चल रही है ढेर सारी बातें और उसको तो वहाँ पर बहुत ही मज़ा आ गया था। और वो बोल रही है कि मुझे तो फिर से जाना है, एक दिन के लिए जाने दो, फिर से मुझे एक दिन में वापस आ जाऊँगी। पहली बार मैंने उसको भेजा था और मुझे डर था कि वो रहेगी नहीं वहाँ पर, लेकिन उसको तो वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गया था। अभी बोल रही कि जितनी जल्दी छुट्टियाँ हो जाएगी और उतनी जल्दी जो है मैं वापस जाऊँगी, तुम्हें भी साथ में आने की ज़रूरत नहीं है। बच्चे जो होते हैं बच्चों के साथ में खुश रहते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने दूध गर्म करने के लिए रख दिया है। इस तरफ भी मैंने दूध गर्म करने के लिए रखा है और इस तरफ भी मैंने दूध गर्म करने के लिए रखा है। यहाँ उस भगोने में जो है तीन किलो दूध है और दूसरे तरफ जो आप देख रहे हैं वहाँ पर दो किलो है। तो आज मुझे जो है दो किलो दूध जो है पूजा के लिए लिया है और बाकी जो है दूध घर के लिए मैं यूज़ करूँगी। तो अभी देखिए मिठाई जो आई वो आपको दिखा देती हूँ। यह है बेसन की चक्की जो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट और स्वादिष्ट बनी है, बहुत ज़्यादा टेस्ट बनाती है मेरी मम्मी के हाथ की। तो फ्रेंड्स मैं आपको क्या बताऊँ, मतलब बहुत ही लाजवाब टेस्ट होता है। सबके हाथ के खाने का जो है टेस्ट अलग होता होता है फ्रेंड्स। तो अभी देखिए कभी मौका मिला तो मैं आपके साथ में मम्मी के हाथ की बेसन की चक्की की रेसिपी जो है वो आपके साथ में शेयर करूँगी। तो देखिए तीन किलो दूध वहाँ पर गर्म हो चुका है और दो किलो अभी जो है गर्म हो रहा है और चाय भी मैंने यहाँ पर बनने के लिए रख दी है। और देखिए पूजा मेरी हो चुकी है। तो अभी हम सब लोग पियेंगे चाय। तो फ्रेंड्स आप भी आ जाइए, पी लीजिए हमारे साथ में। मित्तल के लिए भी मैंने आज चाय बनाई है क्योंकि उसने बोला था कि मैं आज चाय पीऊँगी।
तो फ्रेंड चाय वगैरह पीने के बाद देखिए पूरा काम खाना वगैरह बना दिया था और खा लिया था हम लोगों ने। अभी बन रहे दोपहर के दो बज रहे हैं। और उसने जो है बहुत ही जिद की थी कि मुझे मेरे लिए अभी जो है आप mathri बना दो। तो देखिए mathri के लिए मैंने यहाँ पर दो कप आटा ले लिया है। आटे से बना रहे हैं, बहुत ही हेल्थी है, मैदे से नहीं बनाएंगे। तो देखिए एक कप मैंने, एक चम्मच मैंने यहाँ पर मिर्ची डाल दी, लाल मिर्ची पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच मैंने यहाँ पर लिया जीरा और पुदीना का पाउडर। इससे बहुत ही अच्छी बनती है mathri. स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और पिसा हुआ अजवाइन डाल दिया एक चम्मच, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाल देंगे कलर के लिए। और देखिए वन फोर्थ कप मैं यहाँ पर डाल रही हूँ घी, ये मेल्ट किया हुआ घी है। इससे mathri हमारी बहुत ही अच्छी और खस्ता बनेगी। एक बार ऐसे आप ज़रूर बना के देखिए। सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको। आटे के एक एक कण में जो है हमारा घी का मोयन जो है अच्छे से लगना चाहिए। इसके लिए आप जो है दोनों हाथों का यूज़ कर सकते हैं। दोनों हाथों से इस तरह से अगर आप मसलेंगे तो अच्छे से जो है घी का मोयन जो है पूरे आटे में मिक्स हो जाएगा। तो देखिए मैं हाथों से किस तरह से कर रही हूँ आप देख पा रहे होंगे। तो अभी देखिए अब अच्छे से जो है मोयन मिक्स हो चुका है। इस तरह से आप आटा बांधेंगे मुट्ठी में तो अच्छे से आटा जो है हमारा बनना चाहिए। तो अभी देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका डो लगा देंगे। तो हमें इसका जो है पूरा सख्त डो लगाकर तैयार करना है। जिस तरह से हम पूड़ी का लगाते हैं उससे भी थोड़ा सा सख्त होना चाहिए। तो हमारी mathri जो है बहुत ही अच्छा खस्ता बनेगी। ये देखिए किस तरह से मैंने लगाया है। अभी मैं इसको यहाँ पर रेस्ट करने के लिए रख दूँगी ढक्कन लगाकर दस मिनट के लिए। तो देखिए दस मिनट हो चुके हैं। फिर से एक बार आटे को जो है अच्छे से मसल लेंगे। एक से दो मिनट मसलना है, ज़्यादा नहीं मसलेंगे। तो ये देखिए अच्छे से मैंने इसको फिर से एक बार मसल लिया है। और मसलने के बाद इस तरह से देखिए अच्छे से जो है आटा हमारा सेट हो चुका है। अभी हम इसकी जो है लोई बनाएंगे। तो देखिए मैं यहाँ पर थोड़ी सी जो रोटी बनाते हैं उसे थोड़ी सी हल्की सी मैंने बड़ी लोई ले ली है और अच्छे से जो अब इसको बेलेंगे। तो देखिए बेलने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है चकला और चकले के ऊपर जो है आराम से इसको बेल सकते हैं। इसको तेल आटा कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आटा हमने जो है इतना सख्त लगाया है कि रोटी जो है बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। तो देखिए एकदम पतला सा मैंने इसको बेल लिया है, जिस तरह से हम रोटी को बेलते हैं। अभी देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर ले लिया इस तरह का ढक्कन है, इससे हम इसको कट करेंगे। आपके पास अगर इस तरह का ढक्कन नहीं है तो आप कोई भी कुकिंग कटर भी ले सकते हैं, या फिर छोटे जो डब्बे के ढक्कन आते हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए सभी जगह से मैंने देखिए पूड़ी का शेप के आकार में जो है इसको कट कर लिया है। एक्स्ट्रा जो भी जो आटा लगा हुआ है वो हम इसको बाहर निकाल लेंगे।
तो अभी हम देखिए एक एक पूड़ी को उठाते जाएंगे और इस तरह से फोल्ड करेंगे जिस तरह से हम पूड़ी बनाते हैं। तो देखिए फिर से मैं आपको दिखा देती हूँ, दो बार हमें फोल्ड करना है और अच्छे से जो है थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि हमें तलते जमे समय जो है ये खुले नहीं। तो देखिए अच्छे से इसी तरह से सारी पूड़ी जो हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह से सारी mathri हमें बना लेनी है। बहुत ही आसान है, बहुत ही कम समय में बन जाती हैं और खाने में जो है बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगी अगर आप एक बार इस तरह से बनाएंगे। तो ये देखिए सारी जो है mathri हमने बना के तैयार कर दी हैं। पूरी प्लेट देखिए भर चुकी है फ्रेंड्स। तो अभी हम चलते हैं गैस की तरफ। तेल मैंने यहाँ पर गर्म करने के लिए रख दिया है। तो देखिए हल्का सा लो डालकर मैंने तो इतना ही हमारा तेल गर्म होना चाहिए, इससे ज़्यादा जो है हमें तेल गर्म नहीं चाहिए। तो थोड़ा-थोड़ा करके सारी mathri को डाल देंगे अंदर, एक बार में जितनी आ जाए उतनी डाल दीजिए। तो अभी हमें जो है डालने के बाद इसको बिल्कुल भी हिलाना डुलाना नहीं है फ्रेंड्स। आराम से जो है इस ये जो जिस तरह से तलती जाएगी ऊपर आती जाएगी, वह थोड़ा सा आप जो है एक बार चम्मच से इसको हिला सकते हैं। तो ये देखिए mathri हमारी जो है सारी ऊपर आ चुकी हैं। एक से दो मिनट हुए अभी। इसको तलने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। गैस का फ्लेम जो है हमारे यहाँ पर लो टू मीडियम है। तो देखिए अच्छे से mathri को तलने में पाँच से सात मिनट का टाइम लगेगा। तो ये देखिए mathri में देखिए काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है और जैसे ही mathri पक जाते हैं इसमें जो है बबल्स आना जो है बंद हो जाते हैं। तो अभी देखिए सारी mathri को हम बाहर निकालेंगे। मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुनाऊंगी, आपने पहले भी वीडियो स्टार्ट में भी सुनी होगी। बहुत ही अच्छी क्रिस्पी और खस्ता बनी है। स्टार्ट में जब गर्म होगी तब इसकी जो है हल्की सी आपको नरम लगेगी, लेकिन थोड़ी सी हवा लगने के बाद ये जो है अच्छे से कुरकुरी बन जाती हैं। तो देखिए दूसरा बेंच भी जो है मैंने यहाँ पर डाल दिया है। दो बेंच में जो ये mathri मेरी आराम से तल के तैयार हो जाती हैं, क्योंकि हमने काफ़ी सारा ऑयल लिया है तलने के लिए। तो ये देखिए कलर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितना प्यारा सा जो है इसके अंदर कलर आ चुका है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, सिर्फ दो कप आटे से जो हमारी ढेर सारी mathri जो है बनके तैयार हो चुकी हैं। एकदम क्रिस्पी और खस-, khasta mathri बनी है। बहुत ही ज़्यादा टेस्ट, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और खुशबू तो मैं आपको क्या बताऊँ फ्रेंड, इतनी अच्छी इसके अंदर से खुशबू आ रही है। जिस तरह से हमने पुदीने का पाउडर जो इसमें यूज़ किया है उसकी बहुत ही अच्छी सी प्यारी सी खुशबू आ रही है। तो फ्रेंड्स mathri बहुत ही अच्छी बनी है, आप भी एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। इसे आप दो से तीन महीने आराम से अच्छे से डिब्बे में स्टोर करके भी रख सकते हैं। जब मन चाहे तब आप जो है इसे खा सकते हैं। अचानक घर में मेहमान आ जाए, चाय के साथ में आप मेहमानों को दीजिए, सभी को जो है mathri बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो मित्तल को जो है ये बहुत ज़्यादा पसंद है। टिफ़िन में जो है हर बार ये लेके जाती हैं सुबह सुबह थोड़ी थोड़ी, और चाय के साथ में भी हम लोग खाते हैं। तो फ्रेंड वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं एक और अच्छे से वीडियो के साथ में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, अपना ख्याल।